आयू के अनुशार वैसे तो मनुश्य गरब से ही सीखने लगता है अभी मन्नू को लीजी आप अस्टावकरजी को लीजी आप सुखदेव मुनी को लीजी आप आज भी ये हमारे वग्यानिकों ने सिद्ध कर दिया है कि गरब में ही बचा सीखने लग जाता है कि इतना विकास हो जाता है कि उसकी समझ सके तो वहीं से उसके हाथ में कुछ नहीं होता लेकिन अगर हम उसकी मदद करें कि उसके अच्छे संसकार दें क्योंकि ये भी एक संसकार होता अगर बाधारन संसकार उसके खाने पीने का ध्यान रखें समाल रखें उसकी उसकी एक्टिविटी नोट करते रहें उसकी हेल्प करें भोजन का ध्यान रखें योगा का ध्यान रखें और आजातम का ध्यान रखें उसको गीता वगेरा का पाठ किया जाए सात्विक्ता की और बुद्धी मुड़े की एनरजी वहीं से सुरू हो जाए दर्म का बीज वहीं स्ताफित हो जाएगा फिर वो होता है गरब से जब वो जीव बाहर आता है उसे होस नहीं होता कुछ पता नहीं होता फिर जिस परकार से उसको माहूल में रख्या जाएगा की छोटा बच्चा है अगर मासारी परिवार में पैदा होगा तो साधानन सी बात है गरवाले उसको वही से उनकरना शिखा देंगे अगर साकाहरी परिवार में उत्पन होगा अच्छे संसकार गर्मे उत्पन होगा, तो वही सिख जाएगा, तो वहीं से उसको संसकार देना प्रारंब करो, फिर उसकी आती है कि धिरे धिरे कैसे माहूल में उसको बड़ा किया जाएगी, उसको धिरे धिरे जब वो बड़ा होने लगता, कैचिंग पाउर इतनी तेज होती है उसकी, जो जो सुनता है उसी को पकड़ लेता है उसके आज़ पार साथ वी के महحت तियार किया जाए गाली गलोज का प्रियूग ने किया जाए आवद दर्भासा का प्रियूग ने किया जाए वहां ग्यान वी ग्यान की बाते होगो और परिवार अच्छे लेएल की बाते करता हो और फिर उसके बाद जब उसको समझ में जब वो स्कूल जाने लगता है यह नहीं कि उसके बैग डाला पीठ के उपर और भगा दिया नहीं, वो समझ के अनुसार, वहां से उसकी सिक्स्यापदती होनी चाहिए, उसकी बुद्ध के अनुसार, उसके सिक्सक निर्धारित करने चाहिए, उसके उपर काम करना चाहिए, फिर पांचवी कलास आती है, एक मोड होता है, ये स्टेप होता है, उसके बाद उसका चुना ह जीवन का, कि जीवन की पढ़ाई कैसे चलेगी, आगे कैसे होगा, क्या करना है, फिर उसी के अनुसार घरवाले उस सचुन का चुनाव करके, तो कि आजकल तो शकूल हैं गुरकुन तो है नहीं, नवेदों की पढ़ाई चल रही है, उसी के अनुसार उनके साथ साथ, अगर गरवाले घर में वेदों का दीरेज्रीन का द्यनकराना सुरू कर दें, घरवाले साथ दें, नेगैटिव बातें कमरें , पॉजिटिव रखें उसको अगर तयार किया जाए अच्छे से, उसका गेम्स शरू करवादे, यह उसकी प्रैक्टिस शरू करवादें.. फिर पड़ावाता है दस्वी का पात साल बाद वो आयू ऐसी होती है बच्चे का जो माइंड होते है ना वो डेवलप लगबग हो चुका होता है और सीखने के लिए उसके पास और नई नई चीज़ आ जाती है वो वासनाओं में बटकने लगता है उसका बुद्धी जो है वो इस्तरी और पुरुष को जान करके उनके अंदर मौफ पड़ने लगता है इदर उदर ध्यान बटकने लगता पड़ाई से ध्यान कम होता है दिशा उसकी बदलने लगती है तो आपको उन चीजों का बहुत ध साइड में जाना चाहिए कैसे जीवन का उप फिर उसका जीवन निरधारन की जो पड़ाई होती है वो की जाती है किस प्रकार से जिस साइड में जिस फिल्ड में जाना होता है वहां चुनाओ हो करके वहां चुनाओ मतर एक वेक्टी का हो जाता है एक बिजनिस का हो जाता है एक पैसे के लिए हो जाता है अगर उसके साथ साथ वहां चुनाओ उसकी सिक्स्या का उसके बोद एक सतर का उसके आधात्मिक सतर का उसके मन का उसकी एनरजी का, उसकी ताकत का, उसके विकास का भी साथ साथ में मदद की जाए और उसको जगाया जाए, प्यार से समझाया जाए और उसे प्यार से हर चीज शिखाई जाए तो वो वेक्ति मानव नहीं, महा मानव बनने के रास्ते के उपर चल पड़ेगा और जब उसका विकास होगा आपको उसके पीछे घूमने किया हो सकता नहीं होगी उसके पीछे तो संसार होगा क्योंकि वो मानव नहीं महामानव बन चुका है और जो महामानव बन चुका है वो संसार के लिए परेड़ना बन जाता है